नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से आपका एक बार फिर से स्वागत है। हमारी बातचीत कहाँ हो रही थी, हम किस विषय पर चर्चा कर रहे थे, तो आपको याद दिला दूं कि हम कर रहे हैं परीक्षा की तैयारी। यहाँ पर छत्तीसगढ़ बोर्ड का एग्जाम सीरीज चल रहा है और Abhipsa की टीम के इस प्रयास में यदि आप हमारे वीडियोस को हमारे एप्लीकेशन के थ्रू एक्सेस करना चाहते हैं तो वहां पर आपको मिलेगा एग्जाम सीरीज मिशन 2023। इसके अलावा यदि आप ये वीडियोस यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आपको सबसे पहला काम यही करना चाहिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। अब आज हमारी चर्चा का क्या विषय होगा? आज हमारी चर्चा का विषय होगा प्रत्यावर्ती धारा, या इसको english में क्या बोलते हैं भैया? इसको english में बोलते हैं अल्टरनेटिंग करंट। अल्टरनेटिंग करंट। आप लोग में से बहुत सारे लोग इसको एसी के नाम से जानते हो। अब आप अगला प्रश्न पूछोगे कि sir fast track revision course कहाँ गया? तो मैं आप लोगों को बता दूं कि क्योंकि अब हमारा एग्जाम बहुत ही तेज़ी से जो है हमारे पास आता जा रहा है, इसलिए हम लोगों ने सिर्फ इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर फोकस करने का निर्णय लिया है। तो अब आप हम डिस्कस करने वाले हैं PYQ यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। यहाँ पे हर उस प्रश्न के बारे में बात की जाएगी जो आपको पिछले परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, और इससे आपको फ़ायदा क्या होगा कि आपको पता चल जाएगा कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप उस प्रकार के उत्तरों की तैयारी कर लेंगे। तो पेन कॉपी उठाइए, बिल्कुल तैयार हो जाइए और चलिए आइए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है? किसी तार में रूट टू एम्पियर की प्रत्यावर्ती धारा बह रही है, तो आई का मान क्या है? आई का मान है root two, root two ampere, और हमसे पूछा जा रहा है कि इसका अधिकतम मान क्या होगा। जब भी हम किसी, अ, प्रत्यावर्ती धारा का जो है आई बता रहे होते हैं तो ये असल में होता है I R M S, और हमको एक सूत्र पता है, वो सूत्र क्या है कि I R, I R M S, I R M S बराबर I naught divided by root two, यानी कि जो अधिकतम मान होता है किसी भी एसी करंट का, एसी धारा का, वह आर एम एस, उसका जो है आर एम एस जो है ये एवरेज मान है, रूट में, रूट मीन स्क्वायर, अ, करंट इसको कहते हैं, और ये फार्मूला है। तो यदि हमको आई नॉट निकालना है तो आई नॉट का फार्मूला हो जाएगा आई नॉट यानी कि मैक्सिमम वैल्यू ऑफ आई, और ये हो जाएगा रूट टू और into I R M S. अब यहाँ पर वैल्यू डालेंगे, देखिए रूट टू यहाँ पर पहले से वैल्यू है तो ये हो जाएगा root two into root two और आंसर आ जाएगा दो एम्पियर का करंट। 2011 में पूछा गया प्रश्न है और बहुत ही आसान है। चलिए आगे बढ़ेंगे और आप ध्यान रखिए कि आज के इस सेशन में हम सिर्फ आंकिक प्रश्नों के बारे में बात कर रहे हैं। इसके थ्योरी से जुड़े हुए आगे प्रश्न जो है आपको अगली वीडियोस में दिखाई देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है कि एल आर परिपथ में प्रतिघात प्रेरकत्व तो परिघात मतलब कि इसको बोलते हैं एक्स एल और इसका मान है तीन ओम, और ओमीय प्रतिरोध का मान है, ओमीय प्रतिरोध का मान है चार ओम। तो हमसे पूछा गया है कि प्रतिबाधा ज्ञात कीजिए। हमको पता होना चाहिए कि प्रतिबाधा के लिए हमारे पास में तीन अलग-अलग कंडीशंस हैं। पहली बात यह है <clears throat> कि यदि किसी परिपथ में सिर्फ प्रतिरोध हो तो जो है उसको जो है हम उसको हम आर से अभिव्यक्त करते हैं। यदि किसी परिपथ में सिर्फ इंडक्टेंस यानी कि सिर्फ प्रेरकत्व हो तो उसे हम एक्स एल से प्रदर्शित करते हैं और ये एक्स एल यानी कि यहाँ पर होगा ओमेगा एल। इसी तरीके से किसी परिपथ में यदि हमारे पास में सिर्फ धार संधारित्र हो तो ऐसी स्थिति में इसे हम एक्स सी से प्रदर्शित करते हैं और इसका मान होता है एक बटा ओमेगा सी। और इसके बाद में यदि परिपथ में हम लोगों ने प्रतिरोध और प्रेरकत्व तो दोनों मिलाकर के जो है जो है हमारा परिपथ कंप्लीट किया तो यहाँ पर जो है प्रतिबाधा को बोलते हैं, ये प्रतिबाधा का मान हो जाएगा एक वर्गमूल आर का वर्ग धन एक्स एल का वर्ग, या फिर हम इसको बोल सकते हैं Z बराबर आर वर्गमूल आर का वर्ग धन ओमेगा एल का वर्ग। इसी प्रकार से किसी परिपथ में यदि प्रतिरोध के साथ में हमारे पास में संधारित्र हो तो ऐसी स्थिति में हमारे पास में भाई ये प्रतिरोध है और ये प्रेरकत्व है, ये प्रतिरोध है और ये संधारित्र है, तो ऐसी स्थिति में जो है हमारे पास में क्या होता है, प्रतिबाधा का मान हो जाता है एक बटा आर का वर्ग धन एक्स सी का वर्ग, और ये हो जाएगा z बराबर वर्गमूल आर का वर्ग धन एक बटा ओमेगा सी और पूरे का वर्ग। अब जो है यहाँ पर यदि हमारे पास में कोई ऐसा प्रतिरोध मतलब ऐसा परिपथ आ जाता है जिसमें हमारे पास में प्रतिरोध आर, उसके बाद में संधारित्र सी और प्रेरकत्व एल तीनों के तीनों मौजूद हों, तो ऐसी स्थिति में हम क्या बोलते हैं, आर जेड का वर्ग, जेड बराबर वर्गमूल आर का वर्ग धन X C minus X L और पूरे का वर्ग। इसको हम और लिख सकते हैं जेड बराबर वर्गमूल और यहाँ पर हो जाएगा आर का वर्ग धन ओमेगा एल ऋण एक बटा ओमेगा सी और ये पूरे का वर्ग। तो इस तरीके से हम लोगों ने सारे के सारे सूत्र देख लिए। अब सारे के सारे सूत्र देख लेने के बाद में जो है हमको जो है यहाँ पर सूत्र क्या यूज़ करना है, एक्स एल और आर। तो यहाँ पर जो है हमको दिया गया है, तो प्रतिभा ये ये देखिए इससे जुड़ा हुआ सूत्र आपको यहाँ नज़र आता है और यहाँ पर जो है यदि हम मान डालते हैं तो z का मान हो जाएगा चार का वर्ग धन तीन का वर्ग और इन दोनों को जोड़ने से z का मान हो जाता है पाँच ओम। यही हमारी सही वैल्यू है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इन प्रश्नों के उत्तर समझ में आ रहे होंगे। कक्षा मतलब 2010 में पूछा गया यह प्रश्न है। इसके अलावा भी आपको आंकिक प्रश्नों के लिए एक और वीडियो मिलेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।